हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का आपके अपने चैनल IGNOU GUIDANCE में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आरती। चलिए आइए आज का जो ये वीडियो है BPSC-133 का है। जी हाँ, और इसमें हम BLOCK-4 ले रहे हैं, ठीक है, और BLOCK-4 में UNIT-7 ले रहे हैं। UNIT-7 है राजनीतिक दल और दल व्यवस्था। ओके, वेरी इंपॉर्टेंट टॉप, ब्लॉक भी है और टॉपिक भी है। हालाँकि आपके जितने भी ब्लॉक टॉपिक है वो सभी इंपॉर्टेंट है, उसमें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन होंगे अभी मैं कल तक मैं लेके आऊँगी, ठीक है ना। आज क्या हो गया, 23 हो गया ना, 24, 25 को मैं लेके आऊँगी, 28 को आपका एग्जाम है। तो चलो यहाँ पर देख लेते हैं। चलिए, दल और दलीय व्यवस्थाएँ क्या कहलाती हैं, ठीक है, दलों के कार्य देख लेंगे और दलीय संगठन के विकास की कुछ प्रवृत्तियां, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें देख लेंगे थोड़ा सा दल और दलीय व्यवस्थाएँ क्या कहलाती हैं, ठीक है ना। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि दल ये आखिर कहलाता क्या है, दल क्या होता है, ठीक है ना, तो और इसका निर्माण किस तरह से हुआ। तो अगर हम इसको पढ़ेंगे तो निर्माण यहाँ पे आपको मिल जाएगा, लेकिन हम यहाँ दल से स्टार्ट करते हैं, राजनीतिक दल से स्टार्ट करते हैं कि आखिर राजनीतिक दल है क्या। तो राजनीतिक दलों के बिना एक आधुनिक लोकतांत्रिक राष्ट्र की कल्पना करना यहाँ पर मुश्किल है, ठीक है ना। वो राजनीतिक दल ही है जो लोगों को समान आधार पर एकत्रित करता है, उन्हें संगठित करता है, जनमत का निर्माण करता है और अपने समर्थकों की ओर उसे एक व्यापक मोर्चे पर प्रस्तुत करता है। अपने विकास के प्रारंभिक वर्षों में लगभग 19वीं शताब्दी के मध्य तक दलीय संगठन और उनसे जुड़ने वाली जनता को संदेह और चिंता की दृष्टि से देखा जाता था। तो राजनीतिक दल क्या है? आजकल के राजनीति में दल तो इम्पोर्टेंट है ही है, क्योंकि दल के बिना कुछ राजनीति है ही नहीं है। हर एक राजनीति जो है वो दल पे बटी हुई है। तो राजनीतिक दल जो होता है लोगों को एक सामान्य आधार पर, सामान्य उस पे लोगों को इकट्ठा करता है, उन्हें जनमत का, अब क्या किया था दल का काम क्या होता है, उन्हें संगठित करना, जनमत का निर्माण करना, समर्थकों की ओर से उन्हें एक व्यापक मोर्चे पर प्रस्तुत करना, ठीक है ना, ये दल के काम होते हैं। तो 19वीं शताब्दी के मध्य तक दलीय संगठन उनसे जुड़ने वाली जनता को संदेह की दृष्टि से देखा जाता था। उन्हें व्यक्तिगत चिंता और समान हित के खर्च के से समाज के अंदर विरोधी समूह की सेवा में जुटे समूहों को दल के नाम से ना बुलाकर अपमानजनक तरीके से गुट कहा जाता था। यानी कि व्यक्ति पहले स्वतंत्र होता था और सामान्य हित के लिए, लोगों के हित के लिए, यदि वो समान हित के खर्च से समाज के अंदर विरोधी समूहों की सेवा में, मान लीजिए समाज के अंदर कोई ऐसा एक समूह है जो लोगों की सेवा कर, करना चाहता है, वो करता भी है, तो यहाँ क्या कहलाता है, उन्हें पहले दल के नाम से नहीं बुलाया जाता तो उन्हें गुट कहा जाता था, ठीक है ना, गुट कह के पुकारा जाता था, ठीक है। और 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जाकर नागरिक अधिकारों और निर्वाचक, निर्वाचकी मताधिकार के विस्तार के साथ ही राजनीतिक दलों को स्वीकृति मिलनी शुरू हो गई थी। और 20वीं शताब्दी के आरंभ में मोसे औसत, सॉरी, मोसे औसत रोगो रोगोरस्की ने, मोसो औसत रोगोरस्की ने राजनीतिक दलों के बढ़ते हुए महत्व को पहचाना और भविष्यवाणी के रूप में कहा कि जहां कहीं भी दल का ये जीवन विकसित होता है, ये अपने नागरिकों की राजनीतिक भावनाओं और सक्रिय इच्छाओं को संकेंद्रित करता है। और कुछ दशकों में पश्चिमी यूरोप में व्यापक राजनीतिक दल मतों के लिए लड़ रहे थे, जबकि यूरोप के अन्य हिस्सों में सर्वाधिकारवादी राज्यों जैसे साम्यवादी फांसीवाद राज्य हो गए, ये सत्ताधारी दलों ने आदर्श समाज की कल्पना के अनुसार समाज के पुनर्निर्माण का प्रयास किया था, ठीक है। और अमेरिका, अफ्रीका, एशिया और लैटिन के विकासशील देशों में राष्ट्रवादी दल औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध लोगों में लामबंदी हुए थे। तो ये दल हुआ क्या? देखिए एक्चुअली क्या था कि जब लोग अपने समाज के हितों के लिए कुछ काम करने लगे, ठीक है ना, उनकी स्वायत्तता को लेके, उनके संस्कृति को, उनके मूल्य को लेकर के रक्षा करने लगे, जुड़ गए या उनके हित के लिए वो कुछ काम करने लग गए, तो लोग पहले उनको गुट के नाम से बुलाते थे। जैसे बोलते थे ना कि एक गुट उसका, एक गुट उसका। तो जब गुट हो जाता है तो गुट में यहाँ पर परस्पर क्या देखा जाता है, हीन भावना देखी जाती है, दुश्मनी देखी जाती है ना कि एक गुट का दूसरे गुट में क्या हो गया, झगड़ा हो गया। तो पहले उन्हें दल के नाम से नहीं पुकारा जाता था, गुट के नाम से पुकारा जाता था। लेकिन आगे चल के उन्नीसवीं के बाद बीसवीं शताब्दी आते आते बहुत से ऐसे देश थे जहां पर दल को मान्यता मिल गई और दल के रूप में काम करने लगे, खास तौर पे एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका के विकासशील देशों में, ठीक है ना। ओके, तो बीसवीं शताब्दी के लोकतंत्र का वर्णन अक्सर दलित लोकतंत्र के रूप में अब किया जाने लगा है, ठीक है। तो राजनीतिक दल के अभिकरण हैं जो राजनीतिक प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाते हैं। तो राजनीतिक दल वे एक अभिकरण है, एक एजेंसी है राजनीतिक दल, जो राजनीति की एक प्रक्रिया होती है उसको सुविधाजनक बनाते हैं, ठीक है ना। तो वे क्या है और वे नागरिक समाज, संघ, क्लब आज जैसे सामाजिक सामाजिक समूहों से किस प्रकार भिन्न है। तो अगर वो राजनीतिक दल को एक हम एजेंसी के रूप में, अभिकरण के रूप में यदि देखते हैं जो राजनीति को अच्छा सुविधाजनक बनाते हैं, तो फिर जो नागरिक समाज है, संघ है, क्लब है, ये क्या है, इसको क्या कहा जा सकता है, ये किस तरह से अलग है किससे, दल से। तो इनकी जब व्यापकता के बारे में हम देखते हैं तो हम सोच सकते हैं कि इनके बारे में सहमति प्राप्त करना आसान होगा। मतलब राजनीतिक दलों का विकास लंबे समय से और निश्चित राजनीतिक संदर्भों में होता रहा है, ठीक है ना। चाहे वो संगठन में हो, चाहे वो विचारधाराओं में हो, निर्वाचन में हो, अभियान संसाधनों में हो, किसी भी चीज में हो, दल का जो है निर्माण हर एक रूप में होता रहा है। तो राजनीतिक दलों के बारे में उनकी परिभाषा के समय के साथ परिवर्तन हुआ, यानी परिभाषा भी समय के साथ साथ बदलती रही राजनीतिक दल की। अब राजनीतिक प्रचार जो पुस्तिका है thoughts on the cause of the present discontent में एडमंड बर्क ने एक दल की परिभाषा दी और उन्होंने परिभाषा दी।
कि व्यक्तियों का एक समूह जो किसी निश्चित सिद्धांत जिस पर वे सहमत हों पर चलते हुए अपने सामूहिक प्रयत्नों का राष्ट्रीय हित को प्रोत्साहित करने के लिए एकता के सूत्र में बंधे होते हैं के रूप में प्रस्तुत किए। तो उन्होंने कहा कि व्यक्तियों का एक समूह होता है जो उनके सिद्धांत होते हैं, उस सिद्धांत पर वो चलते हैं और सामूहिक हित, सामूहिक हित के साथ साथ राष्ट्रीय हित को भी वो आगे बढ़ाते हैं और एकता के सूत्र में बंधे हुए काम करते हैं, ये दल कहलाता है, ठीक है ना। तो ये जो एडमंड बर्क है उन्होंने ये इसकी परिभाषा दी दल की, ठीक है। फिर लगभग एक शताब्दी बाद जो विख्यात जर्मन समाजशास्त्री मैक्स वेबर है, उन्होंने राष्ट्रीय हित के प्रोत्साहन से ध्यान हटाते हुए उसे शक्ति पर केंद्रित कर दिया और उनका मानना था कि दलों की क्रिया का रुझान सामाजिक शक्ति की प्राप्ति की ओर है, अर्थात सामाजिक क्रिया को प्रभावित करने की दिशा में है। यानी कि यहाँ पर उन्होंने राष्ट्रीय हित का ध्यान हटा दिया कि जो दल होते हैं राष्ट्रीय हितों को प्रोत्साहन नहीं करते हैं, बल्कि वो अपनी शक्ति की ओर, शक्ति को प्रोत्साहित करते हैं, अपनी सामाजिक क्रिया को प्रभावित करते हैं, ठीक है ना, और चाहे उसका तत्व कुछ भी हो। तो बेवर ने यहाँ पर, बेवर का अनुसरण करते हुए रॉबर्ट मिशेल्स ने इस बात पर बल दिया कि राजनीतिक दल का प्राथमिक उद्देश्य शक्ति पर विजय प्राप्त और उसके अभ्यास में एक हिस्सा प्राप्त करना है। यहाँ पे आप सभी लोग विचार रख रहे हैं, हो सकता है राजनीतिक दल से आप कैसे सहमत हैं, सभी विचारों के, कुछ विचारों के, जो कुछ विद्वानों के विचार प्रस्तुत कर रही है, तो फिर आपको ये आंसर लिखना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं जो कुछ राजनीति शास्त्र है, वैज्ञानिक है, जो मनोवैज्ञानिक है, समाजशास्त्री हैं, इन लोगों ने दल की परिभाषा यहाँ पे अपने अपने रूप में दी है। तो अगर हम यहाँ पे देखें कि दल कहलाता क्या है, ठीक है ना, तो राजनीतिक दलों की ये परिभाषाएँ जैसा कि हम ऊपर देख लिए हैं, राजनीतिक दलों के कुछ पहलुओं और आयामों पर ध्यान देती है और चूक जाती हैं ध्यान देने में। जैसा कि व्हाइट ने उजागर किया कि सभी राजनीतिक दल सार्वजनिक पदों पर कुछ उम्मीदवारों की नियुक्ति के लिए प्रतिस्पर्धा नहीं करते। तो ऐसे कुछ छोटे दल होते हैं जिनकी सरकारी या संसदीय सीटों की प्राप्ति में दिलचस्पी नहीं होती है और इसके स्थान पर वे अपनी आवाज, एक विशिष्ट अपनी आवाज का एक विशिष्ट पहचान है स्थायी दावों के पक्ष में उठाने का कार्य करते हैं। तो यहाँ पर दल है क्या, अब इसे चलिए हम देख लेते हैं कि आखिर दल क्या कहलाती है। अब देखिए, अब यहाँ पे अभी दल को हमने राजनीतिक दल, अब यहाँ पे तुलनात्मक राजनीति के परिप्रेक्ष्य में दल दे दिया कि दल क्या होता है, ठीक है ना। तो अब दल की हम यहाँ पे परिभाषा थोड़ा देख लेते हैं। तो अगर हम दल की एक अच्छी परिभाषा निकालें तो दलों की बात करते हैं तो हमारा तात्पर्य होता है स्थानीय समकक्षों के साथ सीमित और सविराम संबंध वाले श्रेष्ठ व्यक्तियों का एक ढीले तरीके से जुड़ा हुआ समूह नहीं है, बल्कि हमारी परिभाषा के लिए संगठन में निरंतरता, अर्थात एक संगठन जिसकी संभावित जीवन अवधि वर्तमान नेताओं के जीवन पर निर्भर ना हो, स्थानीय और राष्ट्रीय इकाइयों के बीच नियमित संचार और अन्य के संबंध के साथ में, ठीक है। तो दल में क्या क्या होना जरूरी है? दल में सबसे पहले संगठन जो है वो निरंतरता यानी लगातार गतिशील रहे, किसी एक व्यक्ति के न रहने से वो खत्म ना हो, यानी एक व्यक्ति जो है जब तक एक व्यक्ति के जीवन के ऊपर निर्भर ना रहे दल, ठीक है ना। और स्थानीय और राष्ट्रीय इकाइयों के बीच नियमित संचार और संबंध को दल कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक राजनीतिक दल के कुछ कार्यों पर नजर डालने से बेहतर समझने में मदद मिलती है कि एक दल क्या है और क्या नहीं। हमने देखा कुछ विद्वानों ने दल को परिभाषित करने की प्रक्रिया में एक दल के महत्वपूर्ण कार्यों पर हमारा ध्यान जो है वो आकर्षित किया, ठीक है ना। तो अब दलों के कार्य देख लेते हैं। तो दल है क्या, हम ये देख लेते हैं ना। अभी तक तो निष्कर्ष मुझे इतना अच्छा नहीं मिल पाया, इसमें भी निष्कर्ष देखिए दे नहीं पाया कि आखिर दल है क्या, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। तो देखिए अब दल को हम यहाँ देख लेते हैं कि जो राजनैतिक दल होता है लोगों का ऐसा एक संगठित, अब इसे भी यहाँ पे आप गुट भी कह सकते हो, आज भी दल को दल कहते हैं, गुट नहीं कहते हैं। तो गुट इसलिए कहा जाता है, या ऐसा ये भी कह सकते हैं कि राजनैतिक दल लोगों का एक ऐसा संगठित दल होता है जिसके सदस्य किसी विचारधारा में विश्वास रखते हैं। को हर एक दल की, कांग्रेस की अपनी विचारधारा है, भाजपा की अपनी है, सपा की अपनी है, वासपा की अपनी है। तो हर एक दल यानी दल एक ऐसा संगठित दल होता है, ऐसा एक संगठित दल जिसके सदस्य किसी आप विचारधारा में विश्वास रखते हैं और या समान राजनीतिक दृष्टिकोण रखते हैं। उनका देखने का जो नजरिया होता है वो बिल्कुल समान होना चाहिए। तो एक दल में जितने भी सदस्य होते हैं, जितने लोग उस दल से जुड़ते हैं, उनका देखने का नजरिया जो होता है वो एक होता है। और यह दल चुनावों में उम्मीदवार उतारते हैं, उन्हें निर्वाचित करते हैं, ठीक है ना। तो ये राजनीतिक दल कहलाता है। अगर हम इसको थोड़ा सा और डिटेल में देखना चाहें, अगर आप कहेंगे कि अभी तो सिर्फ दो या तीन लाइन में ये हुआ, तो चलिए मैं आपको और भी समझा देती हूँ, ठीक है ना। अब देख लेते हैं यहाँ पे कि जो राजनीतिक दल होते हैं किसी सामाजिक व्यवस्था में शक्ति के वितरण और सत्ता के आकांक्षी व्यक्तियों का समूह होता है, समूहों का प्रतिनिधित्व करते हैं। क्यों? क्योंकि सामाजिक व्यवस्था में शक्ति के वितरण और सत्ता के आकांक्षी, क्योंकि सत्ता तो सत्ता के आकांक्षी यानी सत्ता पाने की लालसा उनमें होती है, ठीक है ना। व्यक्तियों एवं समूहों का प्रतिनिधित्व करते हैं और वे परस्पर विरोधी हितों के सारणीकरण, अनुशासन और सामंजस्य का प्रमुख साधन रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो राजनैतिक दल होता है, राजनैतिक दल एक ऐसा संगठित दल होता है जिसके सदस्य किसी साझी विचारधारा में विश्वास रखते हैं, समान राजनीतिक दृष्टिकोण रखते हैं, ठीक है, राइट, ओके। चलिए अब यहाँ पे दल के हम कार्य देख लेते हैं कि दल का कार्य क्या हो सकता है।
तो लोकतांत्रिक सरकारों के लिए दल क्या करते हैं जो उन्हें अपरिहार्य बना देते हैं या एक आधुनिक सामाजिक रा, समाज राजनीतिक समाज के लिए एक अनिवार्य शर्त बना देते हैं। तो हम छह कार्य हम कार्यों के छह वर्गों की पहचान करते हैं, ठीक है ना, जिनका राजनीतिक दल एक लोकतांत्रिक प्रणाली में पालन करते हैं। तो पहला, अब छह यहाँ पे वर्ग बनाए गए हैं, तो यहाँ पे हम पहला वर्ग देख लेते हैं दलों के कार्य में। पहला होता है कि राजनीतिक दल अनुभागी हितों को एक करते हैं और भौगोलिक भेदों के बीच सेतुबंध का काम करते हैं, यानी कि पुल का काम करते हैं, ठीक है, और संबद्धता को प्रेरित करते हैं, अर्थात दल हित समुच्चयन का कार्य करते हैं। मतलब ये है कि अपने नेताओं और घटकों के विभिन्न हितों, प्राथमिक और विकल्पों को एकत्रित करते हैं। तो दल का पहला जो काम होता है वो ये होता है कि ये दल अपने अनुभागी हितों को एक करते हैं, इनके जो हित होते हैं उनको एक करते हैं। अनुभागी का मतलब होता है इसके अंतर्गत जो इनकी विचारधाराएँ होती हैं, जो इनके दृष्टिकोण होते हैं, तो उनके हितों को एक करते हैं और भौगोलिक जो भेद होता है वहां पे पुल का काम करते हैं, क्योंकि सभी क्षेत्रों के दल एक होते हैं। जैसे अगर बीजेपी है तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश में एमपी में बीजेपी कहलाएगी, लेकिन हो सकता है कि दूसरे स्टेट में जहाँ पे भौगोलिक क्षेत्र अलग है, जहाँ की लैंग्वेज अलग है, वहाँ पे दूसरे नाम से बुलाई जाए, तो वहाँ पर ये पुल का काम करते हैं, ठीक है ना। और दल हित समुच्चयन का कार्य करते हैं, मतलब नेताओं और घटकों के बीच जो प्राथमिकताएं होती हैं उनको इकट्ठा करते हैं, ठीक है ना, एकत्रित करते हैं और समान उद्देश्य और नीति का नीति के प्रस्ताव को रूप देते हैं। तो ये व्यवस्था प्रणाली अनुरक्षण दोनों को सुनिश्चित करता है। और दूसरा जो है वो है राजनीतिक दल सार्वजनिक पदों के चुनाव के लिए उम्मीदवारों को मनोनीत करने के द्वारा के द्वारा लोकतांत्रिक सरकार के प्रति योगदान देते हैं। दूसरा काम होता है कि जो राजनीतिक दल होता है वो सार्वजनिक पदों के चुनाव में उम्मीदवारों को मनोनीत करते हैं, जो कि मैंने अभी आपको बताया कि उम्मीदवार को उम्मीदवार को क्या करते हैं, निर्वाचित करते हैं या उम्मीदवार को खड़ा करते हैं, ठीक है। और दलों की अनुपस्थिति में मतदाताओं को स्वमनोनीत उम्मीदवारों को चकित करने वाली सेना का सामना करना पड़ेगा, जिनमें से प्रत्येक निजी मित्रता यश या नाम के कारण दूसरों पर संकीर्ण विजय प्राप्त करने का यह प्रयास करेगा। तो विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों में अपने उम्मीदवारों को खड़ा करते हुए दल इस खतरे को कम कर देते हैं। और मान लीजिए ऐसा होता है कि जो राजनीतिक दल होते हैं उनका काम क्या होता है कि सार्वजनिक पदों में चुनाव के लिए उम्मीदवारों को मनोनीत करते हैं, खड़ा करते हैं, लोकतांत्रिक सरकार, लोकतांत्रिक जो सरकार होती है उसके प्रति योगदान देते हैं खड़ा करके, ठीक है ना। जैसे इलेक्शन होते हैं तो उसमें बहुत लोग खड़े होते हैं। अब मान लीजिए यदि दल नहीं हुआ तो क्या होगा, या यदि दल नहीं होगा तो लोग अपने आप को स्वयं ही वहां पे निर्वाचित कर देंगे, ठीक है, सही, राइट, बोल देंगे कि भाई कोई दल ही नहीं, चलो मैं ही नेता बन जाता हूँ, ठीक है। या फिर वहां पे सेना आ जाएगी तो सेना का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए यहाँ पर दल को आना पड़ता है, राजनीतिक दल को, और अपने कैंडिडेट को, अपने उम्मीदवारों को खड़ा करना पड़ता है, ताकि दूसरे दल को पता चल जाए कि वो दल अकेला नहीं है मैदान में, यहाँ पे दूसरा दल भी उसके साथ चुनाव लड़ रहा है, ठीक है ना। तो वहां पे थोड़ी सी संशय की स्थिति बन जाती है, ठीक है, ओके।
फिर इसके अतिरिक्त राजनीतिक दल मतदान के चयन को व्यवस्थित करने के लोग करने के द्वारा लोकतांत्रिक सरकार की मदद करते हैं। यानी राजनीतिक दल जो होते हैं, मतदान के समय जो होता है व्यवस्थित करने के द्वारा लोकतांत्रिक सरकार जो सरकार होती है उसको क्या करते हैं, मदद करते से मत पत्र पर उम्मीदवारों की संख्या को घटाते हुए उन पर सीमित करने की जितनी भी संभावना होती है, है ना, पिछले चुनाव में जो दल मतों से भारी हिस्से को जीत पाए हैं उनके द्वारा भविष्य के चुनाव में मतों की तुलनात्मक हिस्से को जीतने की संभावना होती है, तो ये काम होता है। फिर अगला, दल का एक अन्य अनिवार्य कार्य होता है सरकार के भीतर समन्वय का, ठीक है। तो ये हम आपको हेडिंग बता रहे हैं, जितना मैं ये कर रही हूँ ना अभी हेडिंग है सरकार के भीतर समन्वय, यानी अपने ही समुच्चन क्रिया माध्यम से समाज के भीतर सरकार और विस्तृत समाज के बीच समन्वय स्थापित करना दल का एक काम होता है। और ये जो सरकार राजनीतिक दल होते हैं वो सरकार के अध्यक्षात्मक और संसदीय दोनों ही स्वरूपों में होते हैं, ठीक है ना, और विधानपालिका कार्यपालिका के बीच एक पुल का काम करते हैं। इसके अतिरिक्त राजनीतिक दल सरकार के विभिन्न स्तरों के बीच भी सामंजस्य का निर्माण करते हैं, सामंजस्य बिठाते हैं, जैसे राष्ट्रीय, क्षेत्रीय और स्थानीय में, ठीक है ना, ओके। तो ये यहाँ पर जो दल होते हैं, दलों के कार्य हो गए, ठीक है ना। और भी है क्या इसमें, और देख लेते हैं, है क्या, नहीं, अब यहाँ पर नहीं है। तो इस प्रकार सरकार की संघीय और एकात्मक प्रणालियों में राजनीतिक दल सरकार के विभिन्न स्तरों के बीच समन्वय की संरचना करते हैं, ठीक है। राष्ट्रीय, क्षेत्रीय, स्थानीय आज जब दल इस कार्य को व्यापक और प्रभावशाली तरीके से करते हैं तो दलों को व्यक्तिगत राजनीतियों के रूप में न देखकर जो उनके नाम से सत्ता संभालते हैं संगठनों के रूप में देखना पड़ता है, अभिकर्ता के रूप में देखना पड़ता है, ठीक है ना, ओके। तो दल घोषणा पत्रों के रूप में सरकारी क्रिया के वैकल्पिक कार्यक्रमों को प्रस्तावित करने के माध्यम से राजनीतिक दल मतदाताओं को उम्मीदवारी के चयन में भी मदद करते हैं, ठीक है, ओके। चलिए, तो ये यहाँ पे कार्य तो ऊपर ही हो गए कि एक दल के मेन कार्य क्या होते हैं। चलिए अब और इम्पोर्टेंट देख लेते हैं कि आपके लिए इम्पोर्टेंट क्या इसमें हो सकता है। द्विदलीय व्यवस्था क्या कहलाती है, थोड़ा थोड़ा इनको नजर में रख लेते हैं, ठीक है ना। द्विदलीय व्यवस्था में दो प्रधान राजनीतिक दलों के बीच साधारणतः साझा मूल मान्यताएं होती हैं, ठीक है। दो प्रधान राजनीतिक दल होते हैं, दो होते हैं, इसलिए उसको द्विदलीय व्यवस्था कहते हैं, और साधारणतः मूल मान्यताएं होती हैं। यद्यप बारीकियों को लेकर उनमें अंतर हो सकता है, इनमें से कोई भी दूसरे की स्थायी रूप से अधिक स्थिर और शक्तिशाली नहीं होता है, और जनता के मतों और विधान पालिका की सीटों में बहुमत प्राप्त करने के लिए दोनों दलों के बीच निरंतर प्रतिस्पर्धा रहती है। तो दो दलीय व्यवस्था जो होती है, तो जो दो प्रधान राजनीतिक दल होते हैं, इनकी साधारणतः कुछ मान्यताएं होती हैं, और इन जो इनमें मान्यताएं होती हैं ना, उनमें ज्यादा अंतर नहीं होता मान्यताओं में, और इनमें से कोई भी जो दल होता है एक से दूसरे, मतलब ए, कोई भी जो दल होता है वो दूसरे से स्थायी रूप से अधिक शक्तिशाली नहीं होता। मतलब दोनों दल जो होते हैं सेम बराबर होते हैं, और जनता के मतों और विधानपालिका की सीटों में बहुमत प्राप्त करने के लिए जो दोनों दल होते हैं उनमें प्रतिस्पर्धा होती है, कंपटीशन होता है। दोनों ही दल सरकारी पक्ष के स्थान पर बने रहते हैं, ठीक है ना, और ये विपक्ष में बैठते हैं। तो एक जो या सॉरी सरकारी पक्ष के स्थान पर बने रहते हैं या विपक्ष में बैठते हैं। तो जैसे एक दल हो गया कांग्रेस और एक हो गया बीजेपी। अब बीजेपी इस वक्त जो है किसमें बैठी, सरकारी दल पे बैठी हुई है, मतलब सरकारी पक्ष में है, उसकी गवर्नमेंट है तो सरकारी पक्ष में हो गया, और जो विपक्ष में बैठता है वो विपक्षी कहलाता है, जिसकी गवर्नमेंट नहीं होती है। तो हमारा यद्यपि ये हमेशा वैकल्पिक नहीं होता है, इसके अलावा द्विदलीय व्यवस्था में एक या उससे अधिक छोटे दल भी हो सकते हैं, ठीक है। तो द्विदलीय व्यवस्था में एक या उससे अधिक छोटे दल भी हो सकते हैं, परंतु ये छोटे दल ना तो सत्ता में आते हैं और ना ही साधारणतः चुनाव के परिणामों को प्रभावित करते हैं। तो द्विदलीय व्यवस्था वहां पे होती है जहां पे दल बहुत ज्यादा बड़े होती है, बहुत छोटे दल हैं जो कि कुछ छोटे दल भी होते हैं जिनका ना तो वो चुनाव को प्रभावित करते हैं, आप ये कह सकते हैं, ना तो वो चुनाव को प्रभावित करते हैं ना ही सत्ता को प्रभावित करते हैं, ठीक है ना, और ना ही चुनाव के परिणामों को। तो यद्यप कभी-कभी छोटे दल अपने आप को किसी एक अन्य प्रमुख दल से जोड़ सकते हैं, ठीक है। जैसा कि हम देखते हैं कि भारत में बहुत से ऐसे दल हैं जो छोटे-छोटे दल हैं और वो क्या करते हैं कि जैसे कि एनडीए बन गया तो एनडीए किसका हो गया, बीजेपी का हो गया, ठीक है ना। तो ये इसमें बहुत सारे दल शामिल हो जाते हैं। फिर कांग्रेस की पार्टी जो गवर्नमेंट में पहले थी, तीन चार सरकारों को लेकर बनी थी, टीएमसी, कांग्रेस और पता नहीं कौन कौन सी सरकारें थी। तो कुछ ऐसे छोटे दल होते हैं, ठीक है ना, कुछ निर्दलीय दल भी हो जाते हैं, तो वो भी इकट्ठे इसी के साथ में सरकार के साथ में आ जाते हैं। जब गवर्नमेंट नहीं बनने पाती है, लोगों के सहयोग की जरूरत होती है, तो वो लोग साथ दे देते हैं, ठीक है, ओके। तो गणना में ये दल ढाई दलों के वर्ग में आते हैं, कभी-कभी एक तीसरा उभरता हुआ दल प्रमुख दलों से भी प्रतिस्पर्धा कर सकता है, ठीक है ना। तो ये द्विदलीय व्यवस्था हो गई। अब यहाँ पे द्विदलीय व्यवस्था के उदाहरण संयुक्त राज्य अमेरिका में है। राजनीतिक दल व्यवस्था एक द्विदलीय व्यवस्था है जिस पर डेमोक्रेटिक पार्टी और रिपब्लिक सॉरी रिपब्लिकन पार्टी का प्रभुत्व, यानी दो दल यहाँ पे हो गए और इन दोनों दलों ने अठारह से संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रत्येक राष्ट्रपति पद संबंधी चुनाव को जीता है। तो वहां पे सिर्फ दो ही दल हैं, एक है डेमोक्रेटिक पार्टी, दूसरी है रिपब्लिकन पार्टी, ठीक है। जो प्रतिस्पर्धा होती है इन दोनों दलों में होती है, ठीक है ना, ओके। अब बहुदलीय व्यवस्था हमारे भारत में बहुदलीय व्यवस्था पाई जाती है, ये समझ लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। समाज और लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं के विकास के साथ साथ बहुत सारे दल जो है उत्पन्न हो गए हैं और जिनमें प्रत्येक दल की अपनी विचारधारा होती है, अपने दृष्टिकोण होते हैं, अपने उद्देश्य, अपने विश्वास होते हैं। तो बहुदलीय व्यवस्था की विशेषता होती है कि काफी बड़ी संख्या में चुनाव के माध्यम से सत्ता के लिए प्रतियोगिता करने वाले बड़े और छोटे दलों की उपस्थिति। तो बहुदल वो कहलाते हैं जो जहां पे बहुत सारे दल होते हैं और जो चुनाव के माध्यम से क्या करते हैं, सत्ता में आने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। और ये व्यवस्था विकसित और विकासशील देशों में पाई जाती है, दोनों देशों में। तो इस व्यवस्था में जो दल सर्वाधिक सीटें प्राप्त करता है वही सरकार का निर्माण करता है। जैसे बीजेपी इस वक्त है, यूपी में, एमपी में, जहाँ पे भी आप देखो गवर्नमेंट जिसकी बनी है वो भी बीजेपी की है, तो क्योंकि उसने सर्वाधिक सीटें पाई हैं। तो इस इकाई में आगे चल के इनके बारे में बताया जाएगा, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, ये बहुदलीय हो गया, ठीक है ना। अब बहुदलीय जो व्यवस्था होती है, कुछ उदाहरण देख लेते हैं। स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड में एक बहुदलीय व्यवस्था है, ठीक है ना। चार सबसे बड़े दल जावर फार्मेल या जादुई फार्मूला के अनुसार एक गठबंधन की सरकार का निर्माण करने आए थे, ठीक है। फिर ऑस्ट्रिया भी, भी है, ऑस्ट्रिया भी बहुदलीय व्यवस्था है, बेल्जियम में भी बहुदलीय है, न्यूजीलैंड में भी, इटली में भी बहुदलीय, भारत भी एक व्यवस्थित बहुदलीय लोकतंत्र है, ठीक है ना, और जिसमें राष्ट्रीय, क्षेत्रीय और राज्य स्तर के दल हैं। और भारतीय चुनाव आयोग के हाल के प्रकाशन के अनुसार पंजीकृत दलों की कुल संख्या दो हजार पाँच सौ निन्यानवे है, सोचिए, यानी कि छब्बीस सौ के लगभग यहाँ पे दल हैं, जिनमें आठ राष्ट्रीय दल, राष्ट्रीय दल वो कहते हैं जिनको सरकार की तरफ से मान्यता प्राप्त हुई होती है, जो बहुत ही फेमस होते हैं और हर एक इलेक्शन में पूरे राष्ट्र में इलेक्शन लड़ते हैं वो। तिरपन राज्य स्तर के दल हैं जो सिर्फ राज्य बस में सीमित है, और दो हजार पाँच सौ अड़तीस मान्यता रहित दल है जिनको मान्यता ही नहीं मिली है। तो बहुल दल राज्य और केंद्र दोनों में गठबंधन सरकार के निर्माण के लिए आपसे सहयोग देते हैं। तो ये बहुल दलीय व्यवस्था आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो सकती है, क्योंकि भारत बहुदलीय व्यवस्था के अंतर्गत आता है, यहाँ पे बहुत सारे दल हैं, इसलिए क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। नहीं समझ में आया? आ गया ना? अब आगे बढ़ूं, एक दलीय व्यवस्था। अब एक दलीय व्यवस्था क्या कहलाती है? अब इसे नाम से ही पता है, एक दल। तो ये व्यवस्था एक एकल दल को सत्ता धारण करने की अनुमति देती है, खासतौर पर जहाँ पे राजसी शायद कुछ चलता है, जैसे इंग्लैंड वगैरह कुछ ऐसे हो गए, तानाशाही शासन जहाँ पे चलता है ना, तो एकल दल को सत्ता धारण करने की अनुमति देती है और लघु दलों को हाजिर करने की अनुमति होती है, परंतु इनके फलस्वरूप उनमें एकल विद्यमान होता है, ठीक है ना। इस दल को सही अर्थ में सरकार नहीं कहा जा सकता है, परंतु दल के भीतर का काडर और नेतृत्व सरकार से अधिक प्रभावशाली होता है। तो एक दलीय व्यवस्थाओं को अक्सर लोकतांत्रिक तालिका के पैमाने में सबसे निचले स्थान पर रखा जाता है और उसे सत्तावादी शासन प्रणाली और निरंकुश शासन के नाम से जाना जाता है, जो मैं आपको कह रही हूँ कि निरंकुश शासन प्रणाली जहाँ पर होती है। जैसे उत्तरी कोरिया का किम वंश का शासन है, जो वर्कर्स पार्टी ऑफ कोरिया के नाम से ज्ञात है, तो वहां पे सिर्फ किम जोंग का ही शासन चलता है। चीन के जनवादी गणराज्य को वास्तविक एक दलीय राज्य घोषित किया गया था, ठीक है ना, यानी साम्यवादी दल होता है वहां पे। वियतनाम में भी एकमात्र वैध राजनीतिक दल कम्युनिस्ट पार्टी है, आप वियतनाम के नाम से जाना जाता है। क्यूबा में कोई भी राजनीतिक दल अभियान का आयोजन नहीं कर सकता है, ठीक है। तो इस तरह से ये कहलाता है एक दलीय, ठीक है ना। ओके, इसे भी देख लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुछ गिने चुने देश है जहाँ पे एक दलीय राज्य है, ठीक है। ओके, अब देख लेते हैं प्रभुत्व दलीय व्यवस्था क्या है। टिप्पणी के लिए आ सकता है। आजकल तो टिप्पणियां मैंने देखा है कि इस बार जो भी पेपर आए उनमें टिप्पणियां करने के लिए बहुत कम पेपरों में आई है, अब आप में आती कि नहीं आती है पता नहीं। तो एक प्रभुत्व दलीय व्यवस्था में अनेक राजनीतिक दल विद्यमान होते हैं, परंतु केवल एक दल के पास सरकार बनाने की क्षमताएं होती हैं। यानी कि राजनीतिक दल बहुत सारे होते हैं, लेकिन सरकार बनाने की क्षमताएं योग्यताएं होती हैं सिर्फ एक दल के पास होती है, और इस प्रणाली की जड़ें लोकतांत्रिक परंपराओं में होती है, ठीक है ना। तो हमारे भारत देश में भी प्रभुत्व दलीय आप कह सकते हैं, यानी बहुत सारे ऐसे भारत में देखिए ले लीजिए यहाँ पर उन्नीस सौ बानवे से लेके उन्नीस सौ सड़सठ तक कांग्रेस के प्रभुत्व को प्रभुत्व दलीय व्यवस्था के रूप में देखा जा सकता है, जो लगातार एक ही दल की सरकार बने। और भारतीय जनता पार्टी को भी जो भारत में केंद्र और अनेक राज्यों में सत्ता में प्रभुत्व दल के रूप में देखा जा सकता है। एमपी एमपी में कंटिन्यू जो बीजेपी है वो सरकार बनाती आ रही है, यूपी में भी इस समय कंटिन्यू बनाती आ रही है। तो इस तरह से जब एक दल की बहुत टाइम तक सरकार बनती रहे, तीन से चार बार वो कंटिन्यू जीत के आती रहे, तो वो क्या हो जाता है, प्रभुत्व दलीय व्यवस्था हो जाता है, ठीक है। ओके, प्रवृत्तियाँ नहीं देखेंगे, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो जो इसमें इंपॉर्टेंट था मैंने आपको वो बता दिया है, ठीक है। अच्छा, गठबंधन सरकार को परिभाषित करें तो गठबंधन सरकार तो दिया नहीं, लेकिन आपको पता है, मैंने बताया ना, गठबंधन सरकार का मतलब वही होता है कि जब सरकार बनाने के लिए कोई किसी भी दल के पास बहुमत पर्याप्त नहीं होता है। समझ लीजिए, मैं समझा देती हूँ कि जब सरकार बनाने के लिए जब चुनाव होता है, चुनाव का रिजल्ट आता है और उसके बाद जब सरकार बनाई जाती है तो किसी भी दल के पास जो है सरकार बनाने के लिए पर्याप्त बहुमत नहीं होता है। तो ऐसे कंडीशन में बहुत सारे दल, दो तीन या चार दल मिलके आपस में इकट्ठा साझा होकर के सरकार बनाते हैं, वो गठबंधन की सरकार कहलाती है, ठीक है ना। मतलब उनमें आपस में बातें होती हैं, विचार विमर्श होता है, उसमें तय किए जाते हैं, फार्मूले वगैरह लगाए जाते हैं, किसके व्यक्ति कहाँ क्या कितने। तो जब बहुत सारे दल मिल करके एक साथ होकर के और उस बहुमत को प्राप्त कर लेते हैं और एक सरकार बनाते हैं, वो गठबंधन की सरकार कहलाती है, ठीक है। ओके, कुछ और तो नहीं है ना, राइट। तो हो गया ना ये आपका, ये वाला भी लेसन हो गया। ओके, चलिए, तो अब आपका जो है नेक्स्ट उसमें मैं ले लूंगी यूनिट एट दबाव समूह, ठीक है ना, राइट, दबाव समूह ले लूंगी आपका। आज नहीं तो कल तक में तो हंड्रेड परसेंट मैं फिनिश कर दूंगी। और लोगों के भी एग्जाम्स हैं और भी बहुत से सब्जेक्ट है मुझे देखने पड़ते हैं। आप लोग का ट्वेंटी एट को एग्जाम है तो ये बाद में भी आप मतलब अभी कुछ टाइम है, ज़्यादा नहीं लेकिन कुछ तो है। लेकिन जिन लोगों के ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी फाइव को एग्जाम है, आज ट्वेंटी थ्री है, तो उन लोग के लिए भी एक दो वीडियो बना देती हूँ, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कुछ दिन, एक दो दिन बाद मैं आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊँगी और हंड्रेड परसेंट उनमें से थ्री या फोर या फाइव क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे, ठीक है ना। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, ओके। और हमारे ग्रुप से जुड़ जाइए व्हाट्सएप के और Telegram से, और इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ है, तो वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर, टेक केयर, बाय।